दोस्तो अगर आपको इमर्जन्जी के समवाई में अपने सोटे मोटे खर्षों के लिए पैचो की जरूत पढ़े जाए तो आज की वीडियो में जो मैं लॉन एप्लिकेशन के बारे में बताने वाला हूँ वो आपके लिए बहुत ही हेलफुल हो सकती है मैं जो इस एप्लिकेशन के बारे में बताने वाला हूँ वो है एक RBI रेजिस्टर NBFC कमपनी है और यहाँ पर आप सिर्फो स्रीफ आधार कर और पेन करके बिस्स पर 20,000 रुपय तक की लोन ले सकते हो और दोस्तो सबसे इंपोर्टेट बात इस एप्लिकेशन के यह है कि एक कमपनी लोज सिबिल स्कॉर पर भी लोन प्रोवाइड करती है यानि कि अगर आपका सिबिल स्कॉर खराब है फिर भी आप यहाँ से लोन ले सकते हो यहाँ पर लोन अप्लाइ करने के सिर्फ दो मिलिट में आपके एकाउंट में लोन अमाउंट आ जाती है यहाँ पर दोस्तो मैंने कोल द्रोन लेकर रखा है तो उसके डिटिल के आपके साथ सेर की जाएगी और किस एप्लिकेशन के बारे में आज में बात कर रहा हूँ और यहाँ पर लोन अप्लाइ किस तरह से करना है वो सारी डिटिल आपको आज के वीडियो में मिल जाएगी तो हो सके तो एफ वीडियो को सुरू सुले के अन तक जरूर दिखेगा दोस्तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरू कर देना और अगर आप हमारी चैनल में नहीं है तो चैनल को सस्क्राइब कर दो और बेल आके अंडबा कर ओल नोटिफिकेशन ओन कर दो जिससे हमारी हर आने वाले इसी तरह के नई वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे तो चले दोस्तो वीडियो को सुरू करते है तो दोस्तो आज की वीडियो में हम एह लोनी इस्टन प्रशनल लोन के बारे में बात करेंगे ले स्टोर में चार्श करोगे लोन नी तो आपके सामने यह वाले अप्लिकेशन आ जाएगी फेर इमेल फाइनस टेक्नोलोजी प्राइवर्ट लिमीटेड द्वारा इस अप्लिकेशन को लोंज किया गिया है इस अप्लिकेशन के रेटिंग के बात करें तो 3.9 के रेटिंग है और 5 लाग से बिज़ादा लोगों ने इसे डाउलोड किया हुआ है दोस्तो इस कंपनी में लोन लेने के लिए इंस्टन अप्रूबल मिल जाता है पेपरलेस और एजी लोन है और सबसे अच्छी बात कि यहाँ पर दोस्तो लोग सीबिल स्कॉर पे भी लोन मिल जाती है वो यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ है आपकी सोटी मोठी ज़रोत पूरी करनी हो जैसे के मेडिकल इमर्जंची, होम इंप्रूमेंट, कोलेस के लिए पैचु के ज़रूत है यह खोई ग्रूसरी वगरा खरीदनी के लिए पैचु के ज़रूत है तो यहाँ से आप लोन ले सकते हो क्योंकि यहाँ से आप इमर्जंची के समभाई में विदाऊद कोलेस्ट вопрос लोन ले सकते हो यहाँ पर आपको प्रेपर्लग स्प्रोसर देखने को मिलेगी लोस्टीम स्कुर में यहाँ पर आपको लोन मिल जाता है और यहाँ पर आपको flexible loan amount मिलती है, जितनी limit आपको मिली होगी, उसमें से आप जितनी इसा हो उतनी ले सकते हो अपने bank account में, और 200 रुपया से 20,000 रुपया तक की limit यहाँ पर आपको देखने को मिलती है, अब दूसरे यहाँ पर eligibility criteria के बात करें, तो आप एक भारतिया नागरि होना चाहिए, अब दूसरे यहाँ आप documentation के बात करें, तो सिर्फ self ही, pen card और other card के ही जरूत पड़ेगी, और दोस्तो सबसे important बात कि एक company एक RBI register NBFC कंपने है, और इसका यहाँ पर NBFC नंबर भी इनो ने बताया हुआ है, और इसके NBFC है, Apollo Finance India Limited, अगर आपने दूसरे कहीं processing fees यहाँ पर बाकी सब application के मुकाबले थोड़ी ज़्यादा लगाई जाते है, तो यहाँ आपको यहाँ पर सबसे पहले देख लेना है, क्योंकि यहाँ पर आपके loan अमावरी 15% तक processing fees लगाई जाते है, तो यह बात का आपको ख्याल रखना है, कि आपको emergency में पेशो के सकते हो, यहाँ पर आपको ख्याल रखना है, तो यहाँ पर दोस्तो 15% processing fees लगाई जाती है, उसका लावा loan information, repayment और dismissment charge 0 है, अल्ली repayment charge 0 है, यहाँ पर दोस्तो minimum और maximum 92 days का tenure मिलेगा, आप 3 मेले के लिए इस loan को यूज़ कर सकते हो, और 18% late payment fees लगाई जाएगी, जो आपको देखना ज़रूरी है, अगर आप यहाँ पर लेट payment करोगे, तो उस पर आपकी loan अमा और की 18% fees लगाई जाएगी, तो दोस्तो late payment आपको नहीं करना है, अब दोस्तो यहाँ पर आपको जो की loan मिलेगी, उससे एक example की तो रपेशंट यह, तो यहाँ पर दोस्तो एक 1000 रुप अब दोस्तों यहाँ पर loan apply करने के सारी process बताएगी है, कि यहाँ पर loan कैसे apply करना है, जिसके बारे में दोस्तों मैं अब आगे आगे आपको बताऊंगा, और दोस्तों यहाँ पर इसके contact support भी दिया हुआ है, अगर इस application में कोई query आया तो यहाँ से आप contact कर सकते हो, तो चल लोन पर कितना साज लगेगा, और आपके bank account में कितनी लोन आएगी, वो सारी कुछ यहाँ पर जानकर मिल जाएगी, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो, 200 रुपया से लेके 200,000 रुपया के loan यहाँ से आप ले सकते हो, तो यहाँ पर हम 20,000 रुपया चिले करेंगे, तो उसके हिसाब से यहाँ पर पुरा ट्रक्सर कंप्लेट हो जाएगा, जिसमें 20,000 रुपया के loan है, 30,000 रुपया प्रोसेसिंग फिस लगाई जाएगी, 17,000 रुपया हमारा बियांग के account में आएगे, 17,000 रुपया का EMI हर मन्त प्या करना होगा, और तीन मेहने का यहाँ हमें 10 जूर मिलेगा, तो यहाँ पर दोस्तों हमें 20,000 रुपया के loan लेते हैं, तो तीन मेहने के बाद हमें इसका calculate करें, तो हमें total 4000 रुपया जितना ज्यादा जुकाना रहेगा, क्योंकि processing fees दोस्तों यहाँ पर हाई लगाई जाती है, जो हमें आपको शुरुवात में ही बताया था, अब दूस्तों यहाँ पर आपको दो option दिखेगे, एक है login और एक है sign up, अगर आप नहीं यूजर हो तो यहाँ पर आपको sign up करना होगा, अजय था already user हो तो यहाँ पर आपको login करना होगा, तो सबसे पहला हम यहाँ पर sign up के process बता लेते है, जो नहीं यूजर हो card number एंटर करना है, mobile number एंटर करना है, और email ID एंटर करना है, उसके बदिचे यहाँ पर आपको दो वोक्स देखेगे, उस पर click करके next पर click कर देना है, यह से दोस्तों next करते करते हैं, आपको total six step complete करना होगे, जिसमें आपकी employment detail पूची जाएगी, education detail वगरा कुस basic detail पूची ज उसके बाद loan मिलने के बाद दोस्तों आपके सामने क्या interface आईगा, वो यहाँ पर मैं दिखाता हूँ, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों मैंने already sign up किया हुआ है, तो आप मुझी यहाँ पर लोगिन करना होगा, और दोस्तों मैंने उसके उपर एक वीडियो और बनाया हुआ है, उस वीडियो में दोस्तों मैंने इस application में sign up कर पिम बताये था, और live loan हमारे bank account में transfer करके भी बताये था, तो अगर आपको यहाँ पर sign up करने में कोई दिक्कत आती है, तो आप ओह वाली वीडियो हमारी देख सकते हो, उसके link आपको description में मिल जाएगी, तो चले दोस्तों लेते हैं, तो यहाँ पर हम login वाले option पर click करेंगे, तो हमरे समने कुछ इस तरी के centerface आएगा, यहाँ पर हमना mobile number पर एंटर करना है, और password एंटर करना है, और यहाँ पर simply login पर click कर देना है, तो हमारा login यहाँ पर successful हो जाएगा, यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो, हमें यहाँ पर 500 रुपया के limit में यह हुए है, शुरुवत में यहाँ दोस्तों दोस्तों रुपया के limit मिली थी, उसके बद हमने risk का rhyme पर repayment कर दिया, तो उसके limit यहाँ पर increase हो गई है, अब दोस्तों यहाँ पर हम 500 रुपया की limit को हमरे bank account में लेते हैं, तो उसमें से 76 रुपय प्रोसेशिंग चीज कटेगी, दोस्तों 120 रुपया हमारे bank account में आएगे, 137 रुपया का हर मत EMI आएगा और 3 मेहने का समय मिलता है, यहाँ पर दोस्तों हर लोन पर 3 मेने का यह आपको समय देखना को मिलेगा, तो दोस्तों यहाँ यहाँ पर अच्छा खासा मिल जाता है, जिसने आप देख सकते हो, हमारे 500 रुपय के लोन में चेए 424 रुपया हमारे bank account में आएगे और 3 मेहने का मैं समय मिला है, यहाँ पर हमारे EMI डेट भी आ गई है, जो कि 20 ओक्टोंबर, विक्स नवेंबर और मिस देसमबर, इन तीनों डेट को हमें यहाँ पर EMI पर करना हो वो यहाँ पर आपको एंटर करना है, और यहाँ पर दोस्तों आपके सारी terms and condition को accept करना है, और simply confirm पर क्लिक कर देना है, तो जैसी confirm करोगे तो मातर 10 मिलिट के अंदर आपकी loan amount आपके bank account में पहुँच जाती है, अलाकि दोस्तों मैं अभी यहाँ से loan लेना नहीं चाहता, क्य कि मुझे अभी यहाँ पर जरूरत नहीं है, और दोस्तों मैं ओलरी इसके ऊपर एक वीडियो बना भी सका हूँ, जिसमें live group loan अपने bank account में transfer करके दिखाया है, और दुसरे वीडियो में दोस्तों इसका repayment करके भी दिखाया है, तो अगर यहाँ से आपको कोई भी loan लेने मे दिखेत आये, तो वो दो वीडियो आप देख सकते हो, जोस्तों यहाँ पर थोड़े निच्छे आओगे, तो यहाँ पर दोस्तों आपको NBFC की पूरी जानकारी मिल जाएगी, इसका NBFC नमबर, registration नमबर, सारा कुछ यहाँ पर मिल जाएगा, और यहाँ से कंपनी की जानक तब तक के लिए, गुडबाइ